वीवर्स एक ऐसा व्हाइट ड्रैगन जो अपने मुँह से आग नहीं, बल्कि बर्फ़ फेंकता था। उसके पास तो रूप बदलने की भी पावर्स थी। इतना ही नहीं, अगर वो ड्रैगन किसी को अपने दिल का एक टुकड़ा दे देना, तब उस इंसान के पास अलग अलग टाइप के जानवरों की पावर्स आ जाएँगी। लेकिन अब उसी गाँव में रहने वाले एक मासूम लड़के के परिवार वालों को कुछ शैतानी लोगों ने मिलकर मार दिया था। इसीलिए अब वो कमज़ोर लड़का उनसे बदला लेना चाहता था। तो देखना है कि वो व्हाइट ड्रैगन उस लड़के की मदद करेगा उन शैतानी लोगों को मारने में, जिनके पास डिफरेंट जानवरों की पावर्स थी। इस बारे में तो जल्द से जल्द पता लगाना पड़ेगा। कहानी की शुरुआत में ल्यूकस नाम के एक लड़के को अपने घर की तरफ़ तेज़ी से भागते हुए दिखाया जाता है, क्योंकि लूकस को घर से अपने परिवार वालों के चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी। जब ल्यूकस वहाँ पहुँचता है, तब कुछ शैतानी लोग उसके पेरेंट्स को टॉर्चर कर रहे थे। उनके पास तो अलग अलग जानवरों की पावर्स भी थी। कोई खतरनाक बिच्छू था तो कोई जहरीला सांप, और अब उन लोगों ने ल्यूकस के पेरेंट्स को मार दिया था। ल्यूकस बहुत ही डरपोक और कमज़ोर था, इसीलिए वो अपने पेरेंट्स को बचाने के लिए कुछ कर नहीं पाया। लेकिन अब तो ल्यूकस अपने पेरेंट्स की मौत का बदला लेना चाहता था, इसीलिए वो गाँव की तरफ़ निकल पड़ता है अपने किंग से मदद मांगने के लिए, क्योंकि उसके किंग ने प्रॉमिस किया था कि वो गाँव वालों की सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेगा। लेकिन पता नहीं क्यों किंग ने ल्यूकस की मदद करने से एकदम इनकार कर दिया था। और अब ल्यूकस के सामने सिर्फ़ एक ही रास्ता दिख रहा था कि वो किसी हंटर को पैसे देकर उन शैतानों को मरवा दे। ल्यूकस तो अब एक बार में आ गया था, जहाँ पर वो डेरिस नाम के एक हंटर से मिलता है, जो कि पैसे लेकर लोगों का कत्ल करता था। ल्यूकस डेरिस को अपनी सारी बातें बताता है और तब डेरिस उसकी मदद करने के लिए तैयार हो गया था। लेकिन उस जगह पर और भी बहुत सारे हंटर्स मौजूद थे, जो ये नहीं चाहते थे कि डेरिस को ये काम मिले। इसीलिए अब उन लोगों ने डेरिस पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था। बार के चारों तरफ़ घमासान लड़ाई चल रही थी, लेकिन अब उस जगह पर किंग के सिपाही आ गए थे, इसीलिए बेचारा ल्यूकस उन सभी से डर कर भाग गया था। वो तो एक लोहार की दुकान में आकर छिप जाता है और अब तो ल्यूकस वहाँ से बाहर निकल के उसी लोहार से मदद माँगता है। वो लोहार ल्यूकस से साफ़ साफ़ कहता है कि उसकी मदद कोई हंटर नहीं, बल्कि सिर्फ़ व्हाइट ड्रैगन ही कर सकती है, जो गाँव के एकदम किनारे पर रहती थी। पर उस ड्रैगन को तो गाँव से एकदम निष्कासित कर दिया गया था, क्योंकि उसने अपने पास्ट में किंग को धोखा दिया था। पर अब वही ड्रैगन बची हुई थी जो कि ल्यूकस की कुछ मदद कर सकती थी। इसीलिए ल्यूकस बिना टाइम वेस्ट किए उस व्हाइट ड्रैगन की तरफ़ निकल पड़ता है। बहुत सारे पहाड़ों को पार करने के बाद ल्यूकस तो एक बहुत ही बड़ी गुफा में आ गया था और अब वो थोड़ा डरा डरा भी था, क्योंकि पता नहीं वो व्हाइट ड्रैगन कैसा होगा। और उसी मोमेंट पर व्हाइट ड्रैगन वहाँ पर आ गई थी, जिसे देखकर तो ल्यूकस एकदम शॉक में ही चला गया था। लेकिन व्हाइट ड्रैगन तो ल्यूकस को कुछ भी नहीं करती। ल्यूकस ड्रैगन को अपने माँ बाप के कातिलों के बारे में बताता है कि कैसे उन लोगों ने मिलकर उसके फैमिली को पूरी तरीके से खत्म कर दिया और अब ल्यूकस तो उन सभी को मारकर अपना बदला लेना चाहता था। लेकिन उस व्हाइट ड्रैगन ने ल्यूकस से साफ़ साफ़ कह दिया था कि वो उन शैतानों को बदला लेने के लिए मारना चाहता है, तब वो ल्यूकस की मदद नहीं करेगी। लेकिन ल्यूकस को तो अब कैसे भी करके अपना बदला चाहिए था, इसीलिए वो ड्रैगन की मदद लिए बिना ही वहाँ से चला जाता है। ल्यूकस तो अपने रास्ते में थोड़ा रुक कर सो गया था।
पर जब वो अपनी आंखें खोलता है तो उसे अपने पास एक सफेद कलर का घोड़ा दिखाई देता है और किसी ने वहाँ पर एक बैग रख दिया था जिसके अंदर खाने का सामान था, यानी कि ऐसा भी कोई था जो ल्यूकस की मदद कर रहा था। पर ल्यूकस को तो इस बारे में कुछ भी आइडिया ही नहीं था। और अब ल्यूकस उस घोड़े और सामान को लेकर आगे बढ़ने लगता है। पर अब ल्यूकस को देरिस भी वापस से मिल गया था, जो ल्यूकस से वादा करता है कि वो उसकी हर सिचुएशन में मदद करेगा, लेकिन इसके लिए ल्यूकस को कुछ पैसे देने पड़ेंगे। ल्यूकस ने तो देरिस को आधे पैसे दे दिए थे और आधे पैसे तो वो काम खत्म होने के बाद देने वाला था। डेरिस ल्यूकस से कहता है कि उस ड्रैगन ने तुम्हारी मदद तो की नहीं होगी, क्योंकि उसने सालों पहले डेरिस की भी मदद नहीं की थी। दरअसल उस टाइम डेरिस और उसके फैमिली का कार एक्सीडेंट हुआ था, उसमें तो डेरिस को छोड़कर सारे लोग मारे गए थे। पर जब वो ड्रैगन के पास मदद मांगने आया था तब उसने भी डेरिस की मदद करने से इनकार कर दिया था और इस व्हाइट ड्रैगन के इसी नेचर की वजह से सारे गांव वाले उससे नफरत करते थे। और अब वो दोनों उन चार कातिलों की तरफ निकल पड़ते हैं जिन्होंने मिलकर ल्यूकस के पेरेंट्स को मारा था। सबसे पहले उन चारों में से वो बियर नाम के एक अपराधी के पास जाने का डिसाइड करते हैं। रास्ते में तो डेरिस ल्यूकस को अलग अलग फाइटिंग टेक्निक सिखा रहा था। उसी सफर में ये रिवील होता है कि डेरिस सभी जानवरों से बात कर सकता था और अब डेरिस कुछ अर्थवॉर्म को उठाकर उनसे बियर नाम के एक शैतान का लोकेशन मांगता है। और अब इसके बाद डेरिस बियर को मारने के लिए प्लान बनाने लगता है। इसमें ल्यूकस भी डेरिस की काफी मदद कर रहा था और अब उन्हें कुछ देर रुक कर इंतजार करना पड़ेगा। इसी बीच ल्यूकस डेरिस से एक सवाल करता है कि आखिरकार सभी गांव वाले उस व्हाइट ड्रैगन से इतना नफरत क्यों करते थे। तब जाकर डेरिस ल्यूकस को सारी सच्चाई बताता है, जिसमें कुछ सालों पहले जब उनके गांव पर दूसरे गांव वालों ने हमला कर दिया था तब उस ड्रैगन ने किंग से वादा किया था कि वो उसकी हर हाल में मदद करेगी। लेकिन जब लड़ाई में किंग की हालत काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी तब पता नहीं क्यों व्हाइट ड्रैगन ने उसकी मदद करने से मना कर दिया था। दरअसल उस ड्रैगन के पास एक ऐसी पावर थी जिससे कि अगर वो अपने हार्ट का कोई भी पार्ट किसी भी इंसान को दे देगी तब वो पूरी तरीके से तंदुरुस्त और पावरफुल हो जाएगा। लेकिन अब ड्रैगन के इस डिसीजन से सारे गांव वाले उससे काफी ज्यादा गुस्सा थे, इसीलिए अब वो ड्रैगन गांव से बाहर जाकर रह रही थी। पर तभी अचानक ल्यूकस को जो घोड़ा मिला था वो एकदम से ड्रैगन में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि वो ड्रैगन किसी भी जानवर का रूप ले सकती थी। वो ड्रैगन कहती है कि डेरिस ने उससे पूरी बात नहीं बताई, वो तो यहाँ पर ल्यूकस की मदद करने ही आई थी, लेकिन अब ल्यूकस को वैसा ही करना पड़ेगा जैसा कि वो चाहती थी। ल्यूकस तो इस बात से मान जाता है, लेकिन डेरिस को तो उस ड्रैगन के साथ बिल्कुल काम ही नहीं करना था, इसीलिए वो ल्यूकस को सारे पैसे दे देता है और वहाँ से चला जाता है। कुछ टाइम बाद ल्यूकस वहाँ पर कुछ खा रहा होता है, पर तभी बियर और उसके आदमियों ने ल्यूकस पर हमला कर दिया था। वो तो ल्यूकस को पकड़कर अपना डिनर बनाना चाहते थे, लेकिन अब ल्यूकस की मदद करने के लिए वो व्हाइट ड्रैगन वहाँ पर आ गई थी। व्हाइट ड्रैगन ने तो अपने बड़े बड़े पंखों का यूज करके उन सारे लोगों को खत्म करना स्टार्ट कर दिया था। वहीं दूसरी तरफ बियर ल्यूकस के पीछे पड़ा हुआ था और अब बियर ल्यूकस को पकड़कर उसे जोर जोर से घुमाने लगा था, पर अगले ही मोमेंट में ल्यूकस का वो बेल्ट टूट जाता है, जिससे कि बियर का बैलेंस बिगड़ने से वो पहाड़ की चोटी से नीचे गिरकर मर जाता है। ल्यूकस तो इस बात से काफी ज्यादा खुश हो गया था क्योंकि वो अपने माँ बाप के कातिलों में से पहले कातिल को मारने में कामयाब हो गया था। पर ड्रैगन ल्यूकस को समझाती है कि उसे किसी के मरने पर खुश नहीं होना चाहिए। और अब ल्यूकस ड्रैगन के साथ उस दूसरे शैतान की तरफ निकल पड़ता है जिन्होंने उसके पेरेंट्स को खत्म किया था। और अब पूरे एक दिन ट्रेवल करने के बाद ल्यूकस तो एक अनजान जंगल में पहुंच गया था, पर तभी उसके ऊपर द वॉल्फ की टीम ने हमला कर दिया था जो मधुमक्खी के छत्तों का यूज कर रही थी। वहाँ पर ल्यूकस की मदद करने के लिए वो व्हाइट ड्रैगन भी आ गई थी जो वहाँ के शैतानी लोगों को पकड़कर मारते जा रही थी। लेकिन अब वॉल्फ ने ल्यूकस को पकड़ लिया था और वो तो उसे मारने ही वाला था, पर तभी उस जगह पर एक कुत्ता आ जाता है जो कि वॉल्फ का ध्यान भटका रहा था और इसी मौके का फायदा उठाकर ल्यूकस ने वॉल्फ पर पलटवार कर दिया था। दरअसल वो डॉग जिसने ल्यूकस की मदद की थी वो और कोई नहीं बल्कि वो व्हाइट ड्रैगन था जिसने डॉग का रूप ले लिया था। और अब ल्यूकस ने वॉल्फ को बंदी बना लिया था क्योंकि अब वॉल्फ अपने बचे हुए साथियों के पास ल्यूकस को लेकर जाने वाला था। वो सभी लोग अब तीसरे कातिल के पास पहुंच जाते हैं जिसका नाम स्नेक था, लेकिन उस जगह पर तो डेरिस पहले से ही था जो कि स्नेक को मारने की कोशिश कर रहा था। तभी डेरिस को मारने के लिए स्नेक के सारे लोग उसे घेर लेते हैं, पर ये सारी चीजें वो ड्रैगन कैसे देखता। तब वो तुरंत डेरिस की मदद करने चली जाती है। ड्रैगन को देखकर तो स्नेक अपनी जान बचाकर भागने लग गई थी। वॉल्फ भी आजाद होकर ल्यूकस और डेरिस को मारने की कोशिश करता है, पर तभी उस ड्रैगन ने अपने मुंह से बहुत सारी बर्फ निकाली थी और वॉल्फ का हाथ पूरी तरीके से जमा दिया था, यानी कि वो ड्रैगन अपने मुंह से आग नहीं बल्कि बर्फ निकालती थी। यहाँ पर जब स्नेक भाग रही होती है तब ल्यूकस स्नेक को सही टाइम पर पकड़ लेता है और अब तो उन दोनों के बीच एक घमासान फाइट चालू हो गई थी जिसमें कि स्नेक ल्यूकस पर काफी ज्यादा भारी पड़ रही थी। वो ड्रैगन भी वहाँ पर आ जाती है और उसने तो बर्फ से स्नेक पर हमला कर दिया था, लेकिन स्नेक उस वार से बच जाती है और वो बर्फ का हमला सीधा जाकर डेरिस को लग जाता है। ये ताज्जुब की बात थी कि उस हमले से जितना दर्द डेरिस को हो रहा था उतना ही वो ड्रैगन महसूस कर पा रही थी। ल्यूकस तो ये सारी चीजें समझ ही नहीं पा रहा था कि आखिर यहाँ पर हो क्या रहा है। दरअसल जब सालों पहले डेरिस का वो एक्सीडेंट हुआ था तब उस व्हाइट ड्रैगन ने ही डेरिस की जान बचाई थी। उसने अपने दिल का एक टुकड़ा डेरिस के बॉडी में डाल दिया था जिससे कि डेरिस एकदम सही सलामत हो गया था और इसी की वजह से डेरिस अलग अलग जानवरों से बात कर सकता था। लेकिन ये सारी चीजें डेरिस को अभी तक पता नहीं थी और अब वो लोग स्नेक को पकड़कर एक रात वहीं गुजारने का डिसाइड करते हैं। डेरिस ल्यूकस से कह रहा था कि उसे स्नेक को मार देना चाहिए, लेकिन ड्रैगन समझाते रहती है कि उसे किसी की जान नहीं लेनी है। तभी वो ड्रैगन डेरिस और ल्यूकस को बताती है कि जिस किंग को वो सब महान समझते थे दरअसल वो एक धोखेबाज है। वो नकली लड़ाइयाँ करके खुद को महान दिखाने की कोशिश करता है और सालों पहले उसी की गाड़ी की वजह से डेरिस के माता पिता एक्सीडेंट में मारे गए थे और तब उस ड्रैगन ने ही डेरिस को अपने एक दिल का पार्ट दिया था जिससे कि वो वापस से जिंदा हो गया था। पर जब उस ड्रैगन को राजा ने उसकी मदद करने के लिए बुलाया था क्योंकि वो भी एक्सीडेंट में काफी ज्यादा घायल हो चुका था, राजा ने ड्रैगन से झूठ कहा था कि बहुत ही घमासान युद्ध की वजह से उसकी ये हालत हुई है, लेकिन ड्रैगन को तो असली सच्चाई के बारे में पहले से ही पता था, इसीलिए वो राजा को अपने दिल का टुकड़ा देने से मना कर देती है। और अब सभी गाँव वाले बिना वजह जाने ड्रैगन से नफरत करने लगे थे। डेरिस को जब ये सारी बातें पता चलती है, तब वो तो एकदम से शॉक हो जाता है, क्योंकि इतने टाइम से वो ड्रैगन से नफरत करता आ रहा था, पर उसी ने ही डेरिस की जान बचाई थी। डेरिस को अब उसके राजा पर काफी गुस्सा आ रहा था और वो तो उसे जान से मारना चाहता था, लेकिन अब ल्यूकस डिसाइड करता है कि वो स्नेक को मारेगा नहीं बल्कि राजा के हवाले कर देगा। इसके बाद देरी स्नेक को लेकर राजा के महल में पहुंच जाता है और अब तो स्नेक को कैद कर दिया गया था। अब तो ल्यूकस लिया नाम की एक लड़की से मिलता है जिसे कि वो बहुत पसंद करता था और वो दोनों एक साथ काफी अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं। वहीं दूसरी तरफ डेरिस कुछ पेपर के टुकड़ों को जोड़ रहा होता है और ये पेपर उसे स्नेक के घर से मिले थे। उन्हें जोड़ने के बाद डेरिस को ये शॉकिंग न्यूज पता चलती है कि वो चारों शैतानी कातिल राजा के लिए काम करते थे और राजा ने ही उन्हें पैसे दिए थे कि वो लोगों को जाकर मारने लगे। डेरिस जैसे ही ये बात अपने साथियों को बताने जा रहा था तभी वहाँ किंग के सिपाही आ गए थे जिन्होंने डेरिस को पकड़ लिया था और अब डेरिस को राजा के सामने पेश किया जाता है। राजा उसे बताता है कि वो चारों अपराधी उसके लिए ही काम करते थे और उसके कहने पर वो सब किसी भी इंसान को मार देते थे, जिसके बाद राजा उन्हें झूठ मूठ का कैद कर देता था और गांव वालों की नजरों में उनका हीरो बन जाता था। राजा तो डेरिस को वार्न करता है कि अगर डेरिस ने उसके किसी भी प्लान में टांग अड़ाने की कोशिश की ना, तब वो उसे भी बुरी तरीके से मरवा देगा। यहाँ पर हमें स्नेक को जेल में दिखाया जाता है और अब उसका एक आखिरी साथी जिसका नाम स्कॉर्पियन था वो स्नेक को छुड़ाने आ जाता है। वहीं दूसरी तरफ डेरिस ल्यूकस और ड्रैगन के पास चला गया था और डेरिस ने तो उन्हें राजा के बारे में सब कुछ सच सच बता दिया था और अब सिर्फ उन सभी को वो पेपर चाहिए था जिसपे साफ साफ लिखा था कि वो चारों लोग किंग के कहने पर काम करते थे, क्योंकि उस पेपर को डेरिस से राजा के लोगों ने छीन लिया था। और अब लिया के घर में पता नहीं कैसे तो आग लग गई थी, तो ल्यूकस और बाकी सब उसकी मदद करने वहाँ पर चले जाते हैं। ड्रैगन ने तो अपने मुंह से बर्फ निकालकर उस पूरी आग को बुझा दिया था और अब लिया और उसकी पूरी फैमिली एकदम से सही सलामत थी। ल्यूकस और डेरिस को खबर मिलती है कि स्नेक अपने साथियों के साथ वहाँ से आजाद हो गई है, इसीलिए अब वो दोनों डिसाइड करते हैं कि वो स्नेक और स्कॉर्पियन का पीछा करेंगे और उन्हें मार देंगे। लेकिन ड्रैगन उनके साथ न जाकर यही रुकने का डिसाइड करती है, क्योंकि उसे वो पेपर ढूंढना था जिस पर साफ साफ लिखा था कि वो चारों अपराधी किंग के अंडर काम करते थे। इसीलिए अब ल्यूकस और डेरिस अपने सफर पर निकल पड़ते हैं स्नेक और स्कॉर्पियन को जान से मारने के लिए। वो दोनों तो उनके अड्डों पर पहुंच भी गए थे और अब ल्यूकस और स्नेक एक दूसरे से फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं। वहीं डेनिस स्कॉर्पियो को संभाल रहा था। जब ये बात ड्रैगन को पता चलती है कि ल्यूकस और डेनिस की जान खतरे में है, तब वो तेजी से उड़ते हुए उनकी मदद करने के लिए आगे बढ़ रही थी। स्कॉर्पियो ने तो डेनिस को मारते मारते पानी के अंदर डुबा दिया था और इसके वजह से उस ड्रैगन को भी घुटन होने लगती है, क्योंकि डेरिस और वो ड्रैगन एक दूसरे से जुड़े हुए थे। पर डेरिस कैसे भी संभलता है और अपने बॉडी में से एक एरो निकालकर स्कॉर्पियो को ही उल्टा मारकर उसे खत्म कर देता है। लेकिन यहाँ स्नेक ने ल्यूकस को काफी ज्यादा घायल कर दिया था। जब वो ड्रैगन वहाँ पर पहुंचती है तब स्नेक तो उसके सामने सरेंडर करना चाहती थी, पर अब ल्यूकस की हालत तो काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी। स्नेक ड्रैगन से कह रही थी कि वो सब किंग के कहने पर ये सारे काम करते थे, लेकिन अब तो वो ड्रैगन स्नेक पर काफी गुस्सा हो चुकी थी। उसने तो स्नेक को अपने बड़े से मुंह से पकड़कर पूरी तरीके से मार कर फेंक दिया था। लेकिन अब वो ड्रैगन और डेरिस ल्यूकस के पास जाते हैं जो कि अपनी आखिरी सांसें गिन रहा था और अगर जल्दी कुछ ट्रीटमेंट नहीं किया गया तो ल्यूकस की जान चली जाएगी। तभी डेरिस ड्रैगन से कहता है कि वो ल्यूकस को उसी डायनेस्टी में लेकर चले जाए जिसमें कि वो बहुत पहले डेरिस को लेकर गई थी, ताकि ल्यूकस का बहुत ही अच्छे से इलाज हो सके। और अब वो ड्रैगन ल्यूकस को लेकर उसी जगह पर चली जाती है जहां ल्यूकस का अच्छे से इलाज हो सके और एक दिन के अंदर अंदर ल्यूकस काफी ठीक हो जाता है। उस जगह पर तो लिया भी आ गई थी, पर जब वो सब वापस अपने गांव में पहुंचते हैं तब किंग ने तो ल्यूकस को अपराधी घोषित कर दिया था और वो कहता है कि ल्यूकस ने उनके साथ धोखा किया है। लेकिन अब वो ड्रैगन किंग को उल्टा जवाब देती है कि धोखा तो तुमने सभी के साथ किया है। इसके बाद वो सभी गांव वालों को बताती है कि राजा ने ही उन चारों अपराधियों को पैसे दिए थे ल्यूकस और बाकी लोगों के परिवार को खत्म करने के लिए। उस ड्रैगन के पास तो सबूत भी था। उस जगह पर वॉल्फ आ जाता है जिसकी ड्रैगन ने एक हाथ तोड़ दी थी और अब वॉल्फ भी सभी लोगों को सच्चाई बता देता है कि राजा ने कैसे उसे पैसे दिए थे सभी लोगों को मारने के लिए और बाद में वो उन्हें ही अरेस्ट कर लेता था ताकि वो प्रजा के सामने काफी ऊंचा हो जाए। एक सिपाही हिम्मत जुटाकर राजा के अगेंस्ट खड़ा हो जाता है और उसके पास तो वो पेपर भी था जिस पर साफ साफ लिखा था कि वो चारों अपराधी राजा के लिए ही काम किया करते थे। और अब सारे गांव वालों को ये बात कंफर्म हो गई थी कि उनका राजा एक ढोंगी है, इसीलिए अब राजा को जेल में कैद कर दिया गया था। सब कुछ अच्छे से खत्म होने के बाद ल्यूकस लिया के साथ अपनी बाकी जिंदगी गुजारने लगता है। डेरिस भी गांव वालों के साथ रहने लगा था और सबसे बड़ी बात, गांव वालों ने ड्रैगन को एक्सेप्ट कर लिया था। ड्रैगन भी उन सभी के साथ खुशी खुशी रहने लग जाती है और इसी के साथ हमारी ये स्टोरी यहीं पर खत्म हो गई थी। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सच में इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज ढूंढ कर लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी या।